खदिरादी वती के फाइदे और उप्योग क्या आपको पता है कि खदिरादी वती क्या है? खदिरादी वती एक बहुत ही गुरी आउश्दी है जिसका उप्योग बहुत सालों से बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जा रहा है सदियों से हमारे देश में आयूर्वेदाचार्य खदिरादी वती का इस्तमाल कर रोगों को ठीक करने का काम कर रहे हैं खदिरादी वती का प्रयोग एक दो नहीं बलकि अनेक बीमारियों के उपचार के लिए किया जाता है आप मोह के छाले की परेशानी हो या दान्तों के रोग या फिर गले की दीमारी सभी में खदिरादी वती का इस्तिमाल कर सकते हैं कैसे आईए जानते हैं खदिरादी वती क्या है खदिरादी वटी एक आयुर्वेदिक औश्दी है जो मोह के छालों और स्वर्भंग यानी आवाज बैठने के रोग में काफी उप्योगी है यहाँ दुरगंधियुक्त सांस, दानतों के रोग, गले के संत्रमण आदी रोगों में लापकारी है खदिरादी वटी के फाइदे, आप खदिरादी वटी का प्रेयोग कई रोगों को ठीक करने के लिए कर सकते हैं, जो ये हैं मुह के छालों से आराम दिलाए खदिरादी वटी, मुह के छाले की बीमारी एक आम समस्या है यह खानपान के असंतुलन के साथ साथ अन्य कई कारणों से हो जाती है। कई लोगों को बराबर मुम्र के छाले की परेशानी होती है। ऐसे लोग खदिरादी वटी का सेवन करेंगे तो बहुत लाब मिलेगा। गला बैठने और आवास खराब होने पर करें खदिरादी वट अच्छानी में भी करी बार आबाज के बैठने की शिकायत हो जाती है। इन लोगों को ख़दिरादी वटी का सेवन। कई महिलाई या पुरुषों को मुह के सूखने की परेशानी रहती है। इन लोगों को ख़दिरादी वटी का प्रयोग करना चाहिए। ख़दिरादी वटी मुह के सूखने की समस्या में लाब पहुचाती है। दान्तों के रोग में खदिरादी वटी से लाब। दान्तों के कई रोग जैसे दान्त दर्द, दान्त में ठंडा गर्म लगने जैसी समस्या में खदिरादी वटी का उप्योग फाइदे मन्द होता है। इसके इस्तमाल के लिए किसी आयूर्वेदिक चिकितसत से सलार जरूर ले होटों के रोग में खदिरादी वटी से फाइदा खदिरादी वटी को चूसने से फाइदा होता है इसको मुह में रखने से होटों के रोग, जीब के छाले और तालू से संबंधित समस्याओं में लाब होता है खदिरादी वटी का इस्तमाल कैसे करें? आप खदिरादी वटी का सेवन ऐसे कर सकते हैं 250 से 500 मिलीग्राम खदिरादी वटी को मुह में रख कर चूसना चाहिए